हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana board class 10 Hindi naitik siksha पाठ नंबर 3 की एक्सप्लेनेशन। पाठ का नाम है सफलता के सूत्र। आपकी ये नई वाली बुक है आदर्श जीवन मूल्य मध्यमा। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको Haryana Board naitik siksha class 10th के लिए बुक का कंप्लीट सॉल्यूशन, जिसके अंदर एक्सप्लेनेशन भी होगी, क्वेश्चन आंसर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह सब चीज़ें कराई जाएंगी, तो वो वाली प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर बाकी की वीडियोस देखनी है तो वहाँ से देख सकते हो। उसके अलावा अगर आपको सब कुछ लिखा हुआ चाहिए, पीडीएफ वगैरह चाहिए, गूगल पर जाकर सर्च करना ये नाम cclchapter.com। इस वेबसाइट पर आपको Haryana Board के लिए सारा जो स्टडी मटेरियल है वो देखने को मिल जाएगा। अब शुरू करते हैं बुक सॉल्यूशन को, समझते हैं पाठ को। देखो, पाठ के नाम से कुछ आइडिया लगाओ पहले तो। सफलता के सूत्र यानी कि सफल, हर कोई चाहता है जीवन में सफल होना, है ना। यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर हम कुछ ऐसे फॉर्मूला, ऐसे सीक्रेट्स की बात करेंगे जिसकी मदद से हम सफल हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जादू की गुट्टी पिला दी जाएगी तुमको और उसके बाद तुम ये लो जादू हो गया अब तुम सफल हो गए, ऐसे नहीं होता। सफलता का मतलब भी हमें पहले क्लियर होना चाहिए। हम यहाँ पे सारी चीज़ें समझेंगे इस पाठ के माध्यम से कि सफलता हम किसको मानते हैं और फिर जो है उसको सफलता को हासिल करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। सार्वभौमिक सोच का एक अनूठा और आदर्श ग्रंथ श्रीमद् भगवत गीता। जो चीज़ हम सोचते हैं, जिसकी कल्पना हम करते हैं, उन सभी सवालों के, जो सवालों के जवाब हमें कहीं नहीं मिलते, उन सवालों के जवाब हमें मिलते हैं श्रीमद् भगवत गीता के अंदर। तो ऐसा ही जो सवाल है हमारा, उसका जवाब भी श्रीमद् भगवत गीता ही हमें देने वाली है। इस ग्रंथ की उपयोगिता जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी रूप में देखी जा सकती है। कहीं पर किसी चीज़ में बस बात है समझने की, समझ गए तो जिंदगी पार बन गई आपकी, सफल हो गए जीवन में। इस पाठ में गीता के अनुसार किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करने के बारे में चर्चा की गई है। बच्चों, अभी आप तो पढ़ाई कर रहे हो, इसके पश्चात आप किसी ना किसी क्षेत्र में आगे भी बढ़ेंगे। आपको को नौकरी करनी है, आप कोई बिजनेस करो, कुछ तो करोगे जीवन में। ऐसा तो है नहीं कि पढ़ के ठाली बैठ जाओगे। अपने व्यवसाय प्रबंध अथवा ऐसे ही किसी अन्य क्षेत्र में सफलता या अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए प्रयास भी करेंगे। आप अपने प्रयास में सफल हो, इसके लिए गीता में एक फॉर्मूला दिया गया है जो कि है ये वाला श्लोक, अधिष्ठानम तथा कर्ता करणम च पृथगिदम। तो ये जो श्लोक है, इसको देखो, श्लोक को याद नहीं करना, पेपर में तो नहीं आ रहा, बट हमें क्या है, हमें सिर्फ श्लोक का मतलब समझना है, जो मतलब हमें जो है हेल्प करेगा। इस श्लोक का मतलब होता है अर्थात कर्मों की सिद्धि में पांच हेतु बताए गए। कर्मों की सिद्धि यानी कि हमारे कर्म जो है उनको सिद्ध करना, यानी सफलता प्राप्त करने के लिए पांच चीजें बताई गई है। अधिष्ठान, कर्ता, करण, चेष्टा और देव, इनके बारे में अच्छे से समझेंगे पार्ट से। ऐसे मैं एक एक का मतलब बता दूंगा, फिर आप फिर कंफ्यूज हो रहे रहोगे ना, एक एक को डिटेल में समझेंगे इनको, ठीक है। अधिष्ठान, कर्ता, करण, चेष्टा और देव। इसका कारण यह है कि कर्ता के बिना क्रिया कौन करेगा। कर्ता यानी कि जो काम कर रहा है आप लोग, तो, तो आपके बिना कोई काम कैसे करेगा, कौन कैसे होगा काम, अगर आप ही नहीं हो तो काम तो होने नहीं वाला। तो कर्ता के बिना क्रिया कौन करेगा। अधिष्ठान आधार के बिना कोई भी काम कहाँ किया जाएगा। अधिष्ठान आधार का मतलब है आपको अगर देखो नौकरी करनी है, कोई जगह चाहिए जहाँ पे नौकरी करोगे, आपको व्यापार करना है, व्यापार के लिए कुछ जगह चाहिए, कुछ फैक्ट्री में काम करना फैक्ट्री चाहिए, है ना, तो वो होता है अधिष्ठान। अब यहाँ पे अगर वही चीज़ नहीं होगी जहाँ पर आपको काम करना है तो आप काम कहाँ करोगे। अगर आपको काम करना है, जगह है और आप ही नहीं हो तो काम कैसे होगा। दोनों चीज़ें जरूरी है ना। क्रिया के लिए कर्ण यानी साधन होने से ही कर्ता क्रिया करेगा। यानी कि जो करता है, जो व्यक्ति है, उसके पास अगर स्रोत है जहां पर वो काम कर सके और वो इच्छुक है अपना काम करने का, तो ही वो अपना काम कर पाएगा, नहीं तो कर्म सिद्धि कैसे होगी, नहीं तो फिर वो अपने कर्म कैसे कर पाएगा। यानी कि एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, आपको थोड़ा अच्छे से समझ में आएगी ये चीज़। जैसे कि आपको पढ़ाई करनी है, आपके पढ़ाई करनी है ना आपके पास स्कूल है ना आपके पास किताबें हैं, सोच रहे हो ना आपके पास स्कूल है ना आपके पास किताबें हैं, और आपसे कहा जाए पढ़ लो, क्या पढ़ लो, कहाँ पढ़ लो, कुछ पढ़ लो, कुछ आइडिया नहीं है, कुछ भी नहीं होने वाला आपका, आप पढ़ ही नहीं पाओगे, क्योंकि किताबों से ही तो पढ़ेंगे हम लोग, किताबें नहीं हैं, स्कूल नहीं है पढ़ाने हेतु, तो बस जो चीज़ें अड़ोसी पड़ोसी बता देगा वो सीख लेंगे, लेकिन पढ़ नहीं पाएंगे। वैसा ही होता है हमारा कार्य, जिस कार्य में हमें सफलता प्राप्त करनी है उसके लिए सभी चीज़ों का होना, जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनका होना अनिवार्य है। उनके बिना सफलता कल्पना भी नहीं कर सकते हम, क्योंकि कल्पना तो तब करेंगे ना जब वो चीज़ एग्जिस्ट करती होगी जिसमें हम सफल होना चाहते हैं। बच्चों, यह श्लोक आपके जीवन, आपके अच्छे जीवन के लिए मजबूत साथी बन सकता है। कर्म की सफलता के लिए अधिष्ठान पहला कारण है, सबसे पहली और जरूरी चीज है, जिस चीज में काम करना है वो आपके पास होना चाहिए। अधिष्ठान का मतलब होता है कुछ भी करते हुए पहले यह विचार करें कि इस कार्य को करने के पीछे मेरा क्या भावना, क्या आधार, क्या लक्ष्य है। यानी कि देखो, अब ये तो बात हम कहेंगे नहीं कि कुछ है नहीं इस धरती पे, हम कहाँ टक्कर मारे जाके, ऐसा तो नहीं होता ना, काम हर जगह होता है। तो आपको क्या करना है, बहुत सारे विकल्प आपके पास में, क्योंकि अभी तो आप टेंथ में हो, ट्वेल्थ में जाओगे, उसके बाद नौकरी ढूंढोगे या आगे पढ़ाई करोगे उसके बाद नौकरी ढूंढोगे, लेकिन एट the end नौकरी या कुछ काम रोजगार आपको करना पड़ेगा। अब जो है सबसे पहली जो जरूरी चीज आएगी, अब इनका मतलब समझेंगे का डिटेल में। पहली जो चीज आएगी वो आएगी अधिष्ठान। अधिष्ठान का यहाँ पे मतलब होता है कि जिस कार्य को आपने सोचा हुआ है कि मुझे ये काम करना है, कोई चाहता है मैं नौकरी करूँ, कोई चाहता है मेरा इस चीज़ का व्यापार करे, व्यापार में भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, कोई ये है कि मैन्युफैक्चरिंग का व्यापार करे, कोई जो है बीच में ट्रांजैक्शन करता है यानी कि सामान को एक से लेकर दूसरे को बेच देना, वो उस टाइप के भी व्यापार होते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें होती है।
तो वो चीज़, वो लक्ष्य आपका क्या है वो आपको पहले पता होना चाहिए। और ये चीज़ स्कूलों में भी बच्चों को बताई जाती है कि अपना फ्यूचर जो है आपको क्या बनना है, क्या करना है, वो डिसाइड कर लो। लेकिन हम लोग नहीं करते डिसाइड और उसके बाद में भटकते रहते हैं काम की तलाश में, क्योंकि हमने तो कभी सोचा ही नहीं था इतना फालतू, है ना। तो ये चीज़ आपको डिसाइड करनी है कि कोई भी कार्य जो कर रहा हूँ उसके पीछे मेरा क्या भाव है, क्या आधार, क्या लक्ष्य। आप पढ़ाई कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए आप पढ़ाई क्यों कर रहे हो, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे हैं जो ट्वेल्थ करने के बाद थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन क्लास ऐसे, मतलब सिंपल बता रहा हूँ आपकी लैंग्वेज में, तो ऐसे क्लासेज करते जाते हैं और उसके बाद पूछा जाए उनसे कि आपको आपने पढ़ाई क्यों की, भाई सब कर रहे थे हमने भी कर ली, तो ये कोई सेंस थोड़ी हुई। तो क्योंकि उसको अपने कार्य के जो काम कर रहे थे, जो पढ़ाई कर रहे थे, उसके पीछे का कोई भाव आधार नहीं पता था क्यों कर रहा है, बस कर रहा है, ठीक है। तो अगर आपका भी ऐसा ही सीन चल रहा है तो अपने जीवन को बदलो और अपने कार्य, जो भी कार्य करते हो उसके पीछे का जो भाव है, आधार है, या फिर जो लक्ष्य है आपका, उसमें वो चीज़ कैसे सहायक हो सकती है, उसके बारे में जरूर विचार करो। मैं इस लक्ष्य को लेकर अथवा आधार को मानकर इसी भाव से कर्म करना चाहता हूँ। मुझे मान लो कि मेरे को नौकरी करनी है तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला कर्म है मेरा कि मुझे अपनी किताबें जो अच्छे से पढ़नी है, क्योंकि उनमें से ही पेपर में ज़्यादातर आता है, ठीक है। अगर मेरे को बिजनेस करना है और मैं लेके बैठ के आर्ट्स या ऐसे सब्जेक्ट जिनका बिजनेस से कोई रिश्ता नाता ही नहीं है, तो क्या करूंगा मैं उन सब्जेक्टों का। मैं मान लो मैंने साइंस ले ली, ठीक है, या फिर मैं एक एग्जांपल और देता हूँ, आपको डॉक्टर बनना है और आप आर्ट्स लेकर बैठ गए, है ना, तो राजनीति के बारे में जान के क्या करोगे। तो वही चीज़ हो रही है हमारे साथ में, हमें पता ही नहीं है, उसके बाद में पता लगता है कि हमें कुछ और करना था, हम तो गलत फील्ड में आ गए थे। तो आपको अपना लक्ष्य पहले ही निर्धारित करना है। यदि आपका लक्ष्य केवल धन को प्राप्त करना होगा कि मुझे तो बस पैसा चाहिए, कहीं भी चले जाओ, कोई भी सेक्टर में बस पैसा आना चाहिए, तो इसके लिए अनुचित और अवैध साधन को अपनाने में मुझे संकोच नहीं होगा। तो क्योंकि देखो आपका लक्ष्य क्या है, पैसा, तो आपको कोई भी तरीका अपनाना पड़े आपके पास पैसा आना चाहिए फिर, ठीक है। ये जो है मान्य, वैसे तो बुरी बात है भाई, ये अवैध तरीके मत अपनाना, अनुचित तरीके, ठीक है। लेकिन हाँ, जिसका लक्ष्य है पैसा कमाना है, सिर्फ पैसा चाहिए जिसको, उसको जो है कोई फर्क नहीं पड़ता किसी से, किसी को कष्ट पहुंचता है, नुकसान होता है तो होता जाए, हमें कोई फर्क नहीं है, मुझे सिर्फ पैसा दिख रहा है, मुझे लाभ होना चाहिए। तो ऐसी सोच भी होती है लोगों की। तो ऐसी सोच कैसे विकसित होती है, क्योंकि वो सिर्फ धन को प्राप्त करना चाह रहे हैं। अब मुझे द, इतना धन मिलना ही चाहिए, तो ये सोच के वो काम कर रहे होते हैं। इस प्रकार की सोच में ना नीति होती है, ना ही न्याय होता है, ना मानवता होती है और ना ही जीवन के कुछ आदर्श होते हैं। बस सिर्फ होता है तो पैसा। जीवन में धन का महत्व है, सबको पता है, पैसा जरूरी है, परंतु हमें इस बात का अवश्य ध्यान रखना चाहिए कि धन ही जीवन में सब कुछ नहीं होता, बाकी चीजें भी जीवन में बहुत कुछ मायने रखती हैं। अगर सिर्फ धन है आपके पास तो आपका धन कुछ किसी काम का नहीं है, मरने के बाद वो कचरा ही हो जाएगा। जीवन के लिए धन आवश्यक हो सकता है, परंतु जीवन ही धन के लिए है ऐसा नहीं कहा जा सकता। हमारा आधार या लक्ष्य धर्म हो, धन नहीं। धर्म का मतलब हम हम जो काम कर रहे हैं उसको धर्म कहा जा रहा है यहाँ पे गीता में। तो वो जो धर्म है, हम अपना कर्तव्य को पूरी निष्ठा से करें, तो धन के लिए नहीं करें सिर्फ, यह अत्यावश्यक बहुत जरूरी है। यहाँ धर्म का मतलब होता है नीति, न्याय, सद्गुण, परहित की भावना और मानवता से, यानी कि सबकी भलाई सोचते हुए अपनी, देखो खर्चा तो सबको चलाना है, पैसे भी बचाओ, लेकिन किसी सबका भला चाहते हुए सही तरीके से पैसे कमाओ, और यही सबसे बेस्ट तरीका है। तो आपको क्या करना है, अब अधिष्ठान का मतलब समझ गए ना आप लोग, यानी कि आपको अपने जीवन का लक्ष्य निर्धारित करना है, मुझे ये करना है, और उसी के लिए आपको फिर पूरे जीवन भर कार्य करना है। लेकिन कोशिश बस ये करनी है कि जो भी कार्य करो उसमें आपका धर्म शामिल हो। धर्म का मतलब यहाँ पे कि किसी के साथ धोखाधड़ी ना करो और सबकी कल्याण के लिए कार्य करो, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे कही गई है। इसे ऐसे ही भी स्वीकार कर सकते हैं कि आधार परमात्मा को मानते हुए उनकी कृपा के अनुसार अहंकार रहित होकर अपने कार्य में प्रवेश करें, यानी कि किसी बात का कोई घमंड ना हो जीवन में, सुकून भरा जीवन। आपको जो है अपने आप को इतना विकसित करना होगा कि आप अपने आप पर काबू पा पाए। आप जो है थोड़ा सा पैसा देख के अहंकार में ना, मतलब ये हो जाए कि हाँ आ जाओ कौन है मेरी टक्कर में, वो काम नहीं होना चाहिए, है ना। तो वो चीजें हैं, पैसा आता है फिर चला भी जाता है उसके पास से। कर्म की सफलता में दूसरा कारण होता है कर्ता। कर्ता यानी कि जो काम करना है उसके करने वाले की स्थिति क्या है, यानी कि हम लोगों की स्थिति क्या है, हमसे पूछा जा रहा है। जैसे मैं सोचूं कि भाई मेरे को 200 करोड़ की एक फैक्ट्री लगानी है, बजट है मेरा 2000 रुपये का, और सोच रहा हूं मैं करोड़ों की, वो भी इतने करोड़ों की और फैक्ट्री लगानी है, तो हाँ ऐसा नहीं है कि वो सपना मेरा पूरा नहीं हो सकता, लेकिन अगर मैं सोचूं मुझे अभी लगानी है, वो पॉसिबल नहीं है। तो कर्ता जो कार्य करना है उसकी स्थिति, उसको करने वाले की क्या स्थिति है वो भी डिपेंड करता है। क्या आपने उस कार्य की पूरी जानकारी ले ली है? मुझे पता होना चाहिए जो काम मैं करने वाला हूँ उसमें क्या घाटा है क्या फायदा। अगर बिजनेस कर रहे हैं स्पेशली, अगर नौकरी करनी है तो फायदा घाटा देखते ही नहीं, सीधा नौकरी पे लग जाओ भाई, है ना। लेकिन उसमें भी देखा जाता है कहीं ना कहीं कि हाँ मुझे सरकारी नौकरी करनी है तो इसमें जो है मुझे कोटा मिलेगा, मुझे ये मिलेगी सुविधा, वो मिलेगी, इसमें दबदबा बनेगा कि नहीं बनेगा, ऐसी बहुत सारी चीज़ें देख के भी लोग नौकरी करते हैं, ठीक है। तो उस जो भी कार्य आपको करना है उसकी संपूर्ण जानकारी पहले इकट्ठी कर लें। क्या उसका अनुभव आपके पास है? वैसे तो होगा नहीं, लेकिन अगर आपने कभी वो चीज़ करी है तो आपको पता होगा। क्या करता उस कार्य में सिद्धहस्त तथा योग्य है? क्या जो मैं काम करने वाला हूँ क्या मैं योग्य हूँ? अगर कोई कहे मतलब कि जैसे विकलांग है और वो कहे कि मुझे तो मैराथन चैंपियन बनना है या वो चीज़ें कहने लग जाए, तो क्योंकि उसके लिए वो चीज़ें भी योग्य भी होना चाहिए जो करता है, जिसको काम करना है, आप लोगों को उस जिस काम में जाना है उसके लिए आप योग्य भी होने चाहिए। आपको पता होना चाहिए, आपको भरोसा होना चाहिए कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ, मेरा शरीर इसकी अनुमति देता है, साथ में वो चीज़ें पता होनी चाहिए। क्या उस कार्य के प्रति आपकी पूरी रुचि है? सबसे जरूरी है, क्योंकि देखो गीता भी हमें यही बात कह रही है, बाकी जगह भी आपने सुना होगा कि भाई जिस फील्ड में आपका इंटरेस्ट हो उसी फील्ड में आपको जाना चाहिए। अब आपकी जिस काम में रुचि है, जिसमें आप जो है ये नहीं देखोगे कि दिन रात कब हो गई, उस कार्य को जब आप शिद्दत से कर सकते हो आराम से, तो उसी फील्ड में आपको आगे बढ़ना चाहिए, ना कि दूसरे फील्ड में। यदि इन प्रश्नों का उत्तर नहीं में है कि मेरे पास कुछ नहीं पता मुझे, तो, तो सफलता मिलने में संदेह हो सकता है। जरूरी नहीं है आपको फिर सफलता मिलेगी। अगर मान लो मेरा सपना था कि मुझे तो भाई इलेक्ट्रीशियन बनना था, बिजली के बारे में मुझे मज़ा आता है जानने में ये चीज़ें, और मैं जाके बैठ जाऊँ भाई एक कपड़े की दुकान पे, कपड़ा ले लो सौ रुपये का ये पीस, दो सौ का ये, तो क्या है वो वो रुचि नहीं है, वहाँ पे मुझे सफलता भी नहीं मिलेगी क्योंकि मैं इंटरेस्ट के साथ मतलब रुचि के साथ उस कार्य को नहीं कर रहा, ठीक है। तो ऐसे होता है जीवन में और बहुत सारे लोगों की असफलता का कारण ही ये होता है। अभी आप टेंथ में हो और ये चैप्टर टेंथ में इसीलिए दिया है क्योंकि इलेवेंथ में जो चीज़ें आप लेने वाले हो, आर्ट लोगे, कॉमर्स लोगे या साइंस लोगे, तो ये आपके पूरे जीवन को निर्धारित करने वाले हैं, ये चार पांच सब्जेक्ट जो होने वाले हैं। क्योंकि इसके बिना ऐसा नहीं है कि जीवन निर्धारित का मतलब है कि उसके बाद आप कर नहीं सकते, बस समय बर्बाद हो जाएगा दो तीन साल का, और, और क्या होना है। तो अपने सोच समझ के लेने हैं, इसीलिए ये चैप्टर टेंथ में दिया है, ना कि बाद की क्लासेज में। जिस कार्य में आपकी रुचि ही नहीं, वह कार्य आपके पूरी प्रति पूरी वफादारी नहीं निभा सकता। कर्ता को अपने कार्य में कुशल, समर्पित, निष्ठावान और अनुभवी होना चाहिए। अब जैसे मेरे को पढ़ाने में मजा आता है, ठीक है, तो मैंने अपना पैशन ढूंढा कि मुझे इसमें मजा आता है तो मैं यही काम करने लग गया, है ना। जिसको जिस काम में मजा आता है उसी काम को करने लग जाओ बस, ठीक है। जो काम में मजा है सिर्फ उसी के बारे में रिसर्च करो, उसके बारे में आपको बहुत सारी जानकारी, बहुत सारा अनुभव इकट्ठा करना है। सफलता का जो तीसरा कारण हमें बताया गया वो है कर्ण, है ना। हमने पांच पढ़े थे ना, तो तीसरा है कर्ण। कर्ण यानी कि साधन। हम जो कार्य करने जा रहे हैं, क्या हमारे पास उसके लिए आवश्यक और अपेक्षित साधन है कि नहीं। अब देखो, अगर हमारे पास जिस चीज़ की काम, जो काम हमको करना है, जो कार्य है, उसके लिए साधन नहीं है, तो हम उस कार्य को नहीं कर सकते। अब जैसे मेरे को वीडियो बनाने का कार्य है, ठीक है, मेरे पास कंप्यूटर होना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, फ़ोन में बना लेते हैं बहुत सारे, कंप्यूटर का काम है क्योंकि मेरा ज़्यादा काम रहता है, तो मेरे पास वो साधन होना चाहिए। अगर वो नहीं है तो मुझे संघर्ष ज़्यादा हो जाएगा और सफलता मिलने के चांस घट जाएंगे। तो वो चीज़ें ज़रूरी हैं, जो चीज़ें आपको, जो साधन आपको चाहिए वो आपके पास होने चाहिए। भले ही आपको धीरे धीरे समय लगे उसको इकट्ठा करने में, जोड़ने में, लेकिन आपके पास वो साधन आ, आ जाना चाहिए अगर आपको सफल होना है। नहीं आएगा तो फिर सफलता भी मुश्किल हो जाएगी। उसके लिए जो स्थान, उचित निवेश या आवश्यक सहयोगी चाहिए, वे सभी इसी श्रेणी में आते हैं कि आपको पैसा चाहिए, आपको जो है कोई मदद करने के लिए चाहिए। जैसे अभी, अभी तो मैं अकेला करता हूँ, अभी जैसे जैसे काम बढ़ता जाएगा मुझे एक सहयोगी की जरूरत पड़ेगी। ऐसे ही जो है बहुत सारी चीज़ें हमें चाहिए होती है। मुझे एक स्थान चाहिए जहाँ पे मैं ये काम कर सकता हूँ, वो सारी चीज़ें आपके पास उपलब्ध होनी चाहिए, तभी आप ये कर सकते हो। हम काम करना काम बहुत बड़ा करना चाहते हैं लेकिन इस अनुपात में हमारे पास निवेश, योग्यताएं और कार्यकर्ता नहीं है, तो वहाँ भी कठिनाई आ सकती है। जैसा कि मैंने कहा था कि मेरे पास दो हज़ार रुपये और मेरे को दो सौ करोड़ की फैक्ट्री लगानी है, तो मेरे पास ना निवेश है, निवेश नहीं है, योग्यताएं तो हो या ना हो क्या फ़र्क पड़ता है फिर, है ना, कार्यकर्ता भी नहीं है, तो उस केस में मुझे सफल होने में बहुत दिक्कतें आ सकती हैं। तो इसीलिए हमारे पास साधन का होना भी अनिवार्य है। जैसे आपको नौकरी लगना है तो आपको पता होना चाहिए कि प्रॉपरली मुझे ये दो चार किताबें ये अच्छे से पढ़नी पड़ेंगी, अगर ये नहीं पढ़ी, ये साधन, ये किताबें मेरे पास नहीं है तो मुझे दिक्कत आ सकती है। अब चौथा कारण देखते हैं। चौथा कारण है चेष्टा। चेष्टा से यहाँ पे मतलब है काम करने के लिए क्या प्रयास कर रहे हो। अभी मैं कहूँ भाई मेरे को टीचिंग पसंद है और मैं आधे घंटे पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ और उसके बाद मैं वापस देखने भी नहीं आ रहा कि मुझे कुछ काम पढ़ाई का करना भी होता है कि नहीं, तो यहाँ पर रुचि है मेरी लेकिन मैं चेष्टा ही नहीं कर रहा, मेरा अपना प्रयत्न ही नहीं कर रहा उस कार्य को करने के लिए, तो उसके बिना तो भाई सफलता भूल ही जाओ आएगी कुछ। कार्य बहुत बड़ा है लेकिन उसके अनुरूप अगर जो चेष्टाएं हैं हम वो बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, जैसे कि समय पर उठना नहीं, कार्य के प्रति किसी प्रकार की सक्रियता नहीं, सक्रियता मतलब कि एक्टिव नहीं है हम उस समय, समय के अनुसार काम की शुरुआत नहीं करते, काम के प्रति प्रमाद, आलस, निद्रा मतलब नींद आते आते गिरडे रहो बस ऐसे नींद आ रही, आवश्यकता से अधिक दबाव, टेंशन ले रहे भाई काम नहीं चल रहा। अब जैसे मैं बताता हूँ आपको ये चैनल जिससे मैं पढ़ा रहा हूँ भाई, इस पे से मेरे को महीने के दो हज़ार रुपये बनते हैं बस, ठीक है, लेकिन क्योंकि मेरा इंटरेस्ट है तो मैं कर, कर रहा हूँ ये काम। अब ऐसे ही जो है अगर मैं देखो मैं दबाव ले लूँ भाई दो हज़ार में क्या होता है ये वो, ऐसे बहुत सारी चीज़ें सोचने लग जाऊँ अपने मन में, तो क्या होगा, क्या मुझे सफलता मिलेगी? सफलता तो देखो भगवान के ऊपर छोड़ देनी चाहिए वैसे, लेकिन फिर भी हम अपनी चेष्टा तो कर सकते हैं, अपने पास से तो प्रयास कर सकते हैं, उनमें कमी आएगी तो सफलता भूल ही जाओ फिर तो, है ना। तो वही चीज़ है, अधिक दबाव बहुत सारे लोग ले लेते हैं, काम नहीं चल रहा मेरा, धंधा मंदा चल रहा है, क्यों हो रहा है ये, और टेंशन लेके काम करना ही छोड़ देते हैं, कम कर देते हैं। काम को केवल कर्मचारियों के ऊपर छोड़ देना कि मैं क्यों करूं, मैंने तो नौकर लगा रखे हैं, दो चार कर्मचारी लगा रखे हैं, ये करते रहेंगे, मुझे क्या जरूरत पड़ रही है, अपने आप चलता रहेगा सिस्टम। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो ऐसा भी नहीं होता। अपनी ओर से किसी भी प्रकार की सजगता नहीं, सजगता नहीं कि जागरूक नहीं है कि ये धंधा चलता भी असल में नहीं चलता है, बाकियों को देखो बाकियों का क्या कुछ कर रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें भी देखनी होती हैं। कुछ नया प्रयास नहीं, कुछ नया नहीं कर रहे हैं, वही घिसा पिटा जो पहले बाबा आदम के ज़माने में चलता था आज भी वही चला रहे हैं, तो क्या इसका क्या मतलब है, इससे हमें लगता है कि सफलता मिल पाएगी? आपने कहीं ना कहीं ये चीज़ें सुनी होंगी कि भाई कुछ नया आविष्कार करो, नई चीज़ें ढूंढो, तभी आप जो है मार्केट में सफल हो सकते हो। और ये सही बात भी है, अगर आप कुछ नया नहीं करते हो तो आप सफल नहीं हो सकते हो। अब जैसे देखो हरियाणा के अंदर या बाकी बोर्ड्स के अंदर भी एनालिसिस बहुत सारे लोग हैं, मतलब नॉर्मल है, ठीक है, पढ़ा दिया सबने, सब पढ़ा रहे हैं। एनालिसिस पे एग्जाम्स के लिए एनालिसिस कोई नहीं करता, ठीक है। एनालिसिस का मतलब ये नहीं होता कि भाई चार पर्सन बता दिए पाठ के और चलो भैया आ गए ये पर्सन, आ भी जाए ना भी आ जाए, तो एक तो वो काम होता है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं पूरी रिसर्च करके एनालिसिस जो करता हूँ, ठीक है, आप लोगों के लिए। अब Haryana Board के अंदर कोई नहीं कर रहा, ठीक है, मैं इकलौता हूँ जो कर रहा हूँ, तो कुछ नया करने का प्रयास कर रहा हूँ। मुझे नहीं पता भाई मुझे उसमें सफलता मिलेगी नहीं मिलेगी, आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, बट मैं क्या कर रहा हूँ, मैं नया प्रयास कर रहा हूँ अपनी साइड से। आपको भी ऐसे ही करना है, आपको अपना जो भी कार्य शुरू कर रहे हैं उसमें आपको नया प्रयास करना है, नई चीज़ें कुछ जो कोई बाकी नहीं कर रहा है वो करने का कोशिश करनी है, तभी आपकी सफलता थोड़े से चांस बढ़ जाते हैं। आज की स्थिति, परिस्थितियां और समय की आवश्यकता अनुसार काम के लिए चेष्टा या प्रयास नहीं तो कार्य की सफलता कठिन हो जाती है। गुरु गोविंद, गीता के गोविंद श्री कृष्ण ने सफलता का पांचवा कारण दैव को माना है। दैव यानी कि किस्मत। कुछ भी हो जाए भाई, तुम कुछ भी कर लो, तुम्हारी किस्मत फूटी हुई है तो तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारे कर्मों के हिसाब पहले ही लिखे जा चुके हैं। देखो ऐसा आपने सुना होगा और ये कहीं ना कहीं रियलिटी भी है। देखो आपकी किस्मत लिखी जा चुकी है, अगर आपके जीवन में आपको पैसा मिलना है, सफलता मिलनी है, तो आप जिस भी कार्य को करोगे सफलता मिलती जाएगी। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता भी है। और जिसकी किस्मत में पैसा बनना नहीं होता वो कितना ही अच्छा काम कर ले, कितना ही कुछ कर ले, कितनी ही चेष्टाएं कर ले, वो सफल ही नहीं हो पाता, हर जगह उसको घाटा ही नसीब में आता है। तो ये सब किस्मत का और भाग्य के ऊपर भी छोड़ देना चाहिए। लेकिन हाँ, ये मत सोचना कि आपकी किस्मत में पैसा है तो भाई छप्पर फाड़ के भगवान एक उल्का पिंड डाल देगा आपके घर में सोने का और आप अमीर बन गए, ऐसा भी नहीं होने वाला। आप जो है आपको चेष्टा करनी पड़ेगी, आपको आपका कर्म करना पड़ेगा। उसके बाद में अगर आपका भाग्य आपका साथ देता है, ठीक है, उसके बाद भी रह जाता है कि भाग्य अगर आपका साथ देता है तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन सब करने के बाद भी आपका भाग्य है, ये मत सोचना कि दो चार महीने करा और नहीं काम चला तो भाग्य का साथ नहीं है, नहीं, वो चीज़ नहीं होती। आपने पूरा संघर्ष, पूरी चीज जान लगा दिया आपने कई सालों तक, उसके बाद भी वो चीज़ नहीं चल रही है, इसका मतलब आपका भाग्य आपके साथ नहीं है या फिर आप कुछ नया नहीं कर रहे हैं, ठीक है। दो ही चीज़ें होती हैं असफलता की मेनली, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। बट भाग्य के भरोसे बाकी काम नहीं छोड़ने हैं, अगर बाकी काम छोड़ दोगे तो कुछ नहीं मिलने वाला, भाग्य को ही कोसते रह जाओगे। भाग्य के विषय में दो बातें हमेशा याद रखने वाली होती हैं। एक तो ये कि हमारे ही पिछले कर्म संस्कार हमारा अब का भाग्य बनाते हैं। भाग्य को जीवन की कमजोरी के रूप में ना माना जाए कि हमारा जीवन जो है तुच्छ है, इसमें तो कुछ नहीं है, क्या किस्मत के भरोसे चल रही है जिंदगी। हम ये सोचकर ना बैठ जाएं कि भाग्य में होगा तो ये काम हो जाएगा, है ना, किस्मत में होगा तो मुझे ये ज़मीन मिल जाएगी फ्री में, है ना, या पैसा मिल जाएगा मुझे, एक सूटकेस पड़ा हुआ मिल जाएगा, लॉटरी मिल जाएगी, लॉटरी खुल जाएगी बिना लॉटरी खरीदे। इससे जीवन में प्रमाद बढ़ेगा। किसी कार्य में सफलता ना मिलने पर यह सोचकर निष्क्रिय ना हो जाना कि मेरा भाग्य अच्छा नहीं है। बहुत सारों के साथ यही होता है कि कोई कार्य करते हैं उसमें असफल होते हैं। असफलता जीवन का एक पहलू है, ठीक है। आप किसी भी रिचेस्ट आदमी की जो अमीर है टॉप टेन में, उनकी कहानियां पढ़ना, उन्होंने जीवन में इतनी असफलताएं देखी हुई हैं, उसके बाद भी वो हार नहीं मानी, ठीक है। आपका भी कार्य बस यही है, उसके बाद भी आपको कोशिश करते रहना है, करते जाना है कोशिश। अगर भाग्य साथ नहीं देता है, जो कि रेयर ही होता है, बट अगर साथ नहीं होगा आपका तो आप बुढ़ापे तक भी कुछ नहीं कमा पाओगे।
और अगर आपके भाग्य आपके साथ है और आपने कर्म करे हैं, आपने जो है कोशिशें करी हैं बहुत सारी, तो भाग्य आपको जो है सफलता की ऊंचाइयों पर पहुंचा देगा। पूर्व जन्म के संस्कार अथवा प्रारब्ध के कारण यदि ऐसा हुआ भी है तो पहले के चार कारणों पर पूरा ध्यान देना चाहिए। शुरू के चार कारण जरूरी हैं, भाग्य बाद में काम करेगा। अच्छे आधार और साधन के साथ कार्य कुशलता से प्रयास करना चाहिए। पहले से ही मन बना ले कि कार्य के आधार, साधन और कार्य कुशलता में कहीं कमी है तो उसे पूरा करना है। ये नहीं है कि चीटिंग कर करके आप जिंदगी काट रहे हो, वो चल करोगे तो कुछ नहीं मिलने वाला। इस सोच के साथ यदि हम कार्य करते हैं तो हमें सफलता अवश्य मिलेगी, ऐसा विश्वास रखना चाहिए। प्यारे बच्चों, देखो गीता धार्मिक ग्रंथ, धार्मिक ग्रंथ यानी जो धर्म के बारे में बताता है, उसके साथ साथ व्यवहार के हर क्षेत्र की कितनी सुंदर और प्यारी प्रेरणा है। आज के इस वैज्ञानिक युग में हजारों वर्ष पहले दिया गया गीता का ज्ञान कितना महत्वपूर्ण और प्रासंगिक है। तो ये था आपका कंप्लीट चैप्टर, आई होप समझ में आ गया होगा। हमने यहाँ पे सफलता के पांच वो तरीके जाने हैं जिनके बारे में हमने सुना तो पहले भी है, लेकिन आपको जो है उनके ऊपर कार्य करना पड़ेगा, तभी आप जीवन में सफल हो पाओगे। और ये चीज़ जो है किसी एक फील्ड के लिए या किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं है, ये सबके लिए है और सभी इसको इम्प्लीमेंट करोगे तो जीवन में आपको सफलता अवश्य मिलेगी। वो कहते हैं ना, भगवान के घर देर है अंधेर नहीं, वैसी ही बात आपके साथ हो सकती है। तो अपनी कोशिशें जारी रखना, कभी भी जीवन में हार नहीं माननी है आपको, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया होगा। और हाँ, अपना भविष्य के लिए पहले ही निर्धारित कर लेना कि मुझे आगे आने वाले जीवन में क्या करना है, क्योंकि आप टेंथ में आ चुके हो, अब आप उस लेवल पे आ चुके हो कि आप सोच सको मुझे आगे जीवन में क्या करना है। जीवन आपका है, आपके निर्णय अगर गलत होते हैं तो आपका जीवन गलत हो सकता है। तो इसीलिए निर्णय सही लेना, सोच समझ के निर्णय लेने हैं आने वाले टाइम के, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया होगा सारी चीज़ें। मिलते हैं नई वीडियो में। और हाँ, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब भी कर लो, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको इस चैनल पर देखने को मिलती रहें। मिलते हैं नई वीडियो में। Bye bye.